हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ की मैथ्स का जो सेकंड चैप्टर है उसकी एक इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी करेंगे और उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि वो आइडेंटिटी कौन सी है। तो यहाँ पर हमें एक चीज़ याद रखनी है कि अगर हमें, ठीक है, अगर हमें x plus y plus z इन तीनों का सम ज़ीरो दे रखा है, ठीक है, तो हमारे पास जो x cube plus y cube plus z cube है वो किसके इक्वल हो जाएगी, थ्री एक्स वाई जेड के इक्वल हो जाएगी। ठीक है, इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसे कि अगर मेरे को यहाँ दे रखा है टू का क्यूब प्लस माइनस थ्री का क्यूब प्लस वन का क्यूब, अगर हमें ये फाइंड करना है, ठीक है, डायरेक्टली फाइंड करना है, ये तो हमने छोटे नंबर लिए हैं, हमें एग्जाम में बड़े नंबर दिए होंगे तो हम डायरेक्टली क्यूब नहीं निकालेंगे, उसको इस फॉर्मूले की मदद से, इस आइडेंटिटी की मदद से सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हमें देखना है कि इन तीनों का सम ज़ीरो आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर x की जगह तो हमारे पास दो दे रखा है, y की जगह यहाँ पर माइनस थ्री है और z की जगह पर यहाँ पर वन है। तो अगर मैं दोनों को, तीनों को ऐड करूँ, x plus minus three plus one, तो ये हमारा ज़ीरो आ रहा है। ठीक है, तो हम डायरेक्टली इसका अगर क्यूब निकालना चाहें क्यूब का सम, तो वो क्या होगा, थ्री इंटू एक्स हमारा टू हो गया, y हमारा माइनस थ्री हो गया, z हमारा वन हो गया। तो इसका आंसर आएगा हमारा छः छः तिया अठारह माइनस का एटीन आएगा। ठीक है, तो आइए देखते हैं इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, यहाँ बोला without actually calculating the cube find the value of, हमें बिना क्यूब फाइंड करें इसकी वैल्यू निकालनी है। ठीक है, तो अभी हमने देखा है कि अगर हमारे पास x plus y plus z तीनों का सम ज़ीरो आ जाए तो हम directly x cube plus y cube plus z cube, ये किसके इक्वल होता है, थ्री एक्स वाई जेड के इक्वल होता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए अगर मैं one by two plus one by three और ये माइनस है तो अंदर हो जाएगा माइनस। ठीक है, तो ये माइनस फाइव बाई सिक्स सबका सम करूँ तो एलसीएम मेरा सिक्स आएगा, ये तीन हो गया, ये दो हो गया, ये माइनस पाँच हो गया, तो सॉल्व करके तो ज़ीरो ही आ रहा है। ठीक है, तो डायरेक्टली अगर मेरे को इसका क्यूब निकालना हो तो वो किसके इक्वल होगा, थ्री इंटू एक्स की जगह हमारा वन बाय टू है, वाई की जगह वन बाय थ्री है और जेड की जगह जो है माइनस का फाइव बाय सिक्स है। तो थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, तो इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा माइनस का फाइव बाय ट्वेल्व आएगा। ठीक है, डायरेक्टली हम इसका क्यूब निकाल सकते हैं। अगला देखते हैं, अब इसको भी हम बिल्कुल वैसे ही करेंगे। अब अगर माइनस बाहर है तो इसको हम डायरेक्टली अंदर कर लेंगे। ठीक है, ये हो गया क्यूब प्लस यहाँ आ जाएगा माइनस ज़ीरो पॉइंट थ्री का क्यूब प्लस ज़ीरो पॉइंट वन का क्यूब, तो ये भी बिल्कुल सेम हो जाएगा। ठीक है, इन तीनों का सम तो ज़ीरो आ जाएगा, zero point two plus माइनस का zero point three plus zero point one, sum करके ज़ीरो आ रहा है। तो इसका अगर हमें क्यूब निकालना है तो किसके इक्वल आएगा, three into zero point two into minus का zero point three into zero point one. तो इसको कर मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, तीन दूनी छः, छः तिया अठारह, और डेसिमल लगेगा हमारा एक दो तीन डिजिट के बाद, तो यहाँ ज़ीरो लगाकर डेसिमल, और माइनस का साइन भी आएगा क्योंकि यहाँ पर एक बार माइनस भी दे रखा है, तो इसका आंसर हो जाएगा माइनस का ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन एट। ठीक है, कुछ और क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ पर इसके फैक्टर निकालने हैं, तो देखिए अभी हमने जो क्वेश्चन जो आइडेंटिटी की है उसी की मदद से हम इसके फैक्टर निकाल लेते हैं। तो देखिए इस इसका जो क्यूब दे रखा है हमें, x माइनस वाई का cube plus y minus z का क्यूब प्लस z minus x का क्यूब, अगर मैं अंदर वाले नंबर का सम करूं तो x minus y plus y minus z plus z minus x, तो देखिए x से x cancel हो रहा है, y से y, z से z, तो मतलब सम तो हमारे पास ज़ीरो आ रहा है। तो आइडेंटिटी हमारे पास क्या होती है, अगर सम ज़ीरो आ रहा है तो ये जो पूरा है ये किसके इक्वल हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा थ्री इंटू एक्स की जगह हमारे पास इधर रखा है x minus y into y minus z into z minus x, तो यही इसके फैक्टर्स होंगे। ठीक है, हम डायरेक्टली ऐसे निकाल सकते हैं, बस आपको आइडेंटिटी याद होनी चाहिए। अगला है, इसमें भी हमें सेम फैक्टर निकालने हैं, तो अगर मैं इसका सम निकालूं, मतलब x की जगह तो हमारे पास ये पूरा दे रखा है, ठीक है, y की जगह ये हो गया और z की जगह हमारे पास ये हो गया। तो अगर मैं x plus y plus z निकालूं तो two a two a minus b minus c plus two b minus c minus a plus two c minus a minus b, तो यहाँ पर टू ए है और ये माइनस ए और माइनस ए, तो इसको थोड़ा सॉल्व भी कर लेते हैं। टू ए, ये बी हमारा माइनस का है, ये हमारे पास प्लस का टू बी और ये माइनस का टू बी, तो ये तो हमारा ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है, मतलब कि ये है कि अगर हम सॉल्व करेंगे इसको तो ये पूरा ज़ीरो ही आएगा। ठीक है, तो ये जो है ये किसके इक्वल हो जाएगा, ये हो जाएगा three into x y z के इक्वल होगा। तो थ्री एक्स की जगह हमारा two a minus b minus c into two b minus c minus a into two c a minus b, ये इसके फैक्टर हो जाएंगे। ठीक है, अगला देखते हैं। अगला है, इसको हमें सिंप्लीफाई करना है। ठीक है, तो सिंप्लीफाई करने के लिए हम ऊपर भी सेम आइडेंटिटी अप्लाई करेंगे और नीचे भी करेंगे। ठीक है, क्योंकि ऊपर वाले का अगर मैं सम निकालूं तो a square minus b square plus b square minus c square plus c square minus a square, तो ये पूरा ज़ीरो आएगा, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर, बी से बी, सी से सी। ठीक है, तो ऊपर जो आएगा हमारा, ऊपर आ जाएगा Three A square minus B square, B square minus C square और C square minus A square. और नीचे भी सेम आइडेंटिटी यूज़ करेंगे तो नीचे आ जाएगा three A minus B, B minus C और सी माइनस ए। अब देखिए ऊपर हम एक और आइडेंटिटी अप्लाई कर सकते हैं, A square minus B square किसके इक्वल होता है, ये होता है three into A minus B और ए प्लस बी। ऐसे यहाँ पर भी बी माइनस सी और बी प्लस सी और यहाँ पर भी सी माइनस ए और सी प्लस ए। तो डिनोमिनेटर में हमारे पास है three A minus B, B minus C और सी माइनस ए। तो अब कैंसिल कर देते हैं, थ्री से थ्री कैंसिल हो रहा है, ए माइनस बी से A minus B, B minus C से बी, सी माइनस सी से ए। तो हमारे पास बचा A plus B, B plus C और सी प्लस ए। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक।